हेलो एवरीवन, मैं विभा अपने चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मेरी लास्ट वीडियोस में मैंने आपको बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइन पैटर्न्स बताए हैं। अब आज की मेरी इस वीडियो में मैं आप सभी को कि बाजू में किस तरीके से फंदे बढ़ाए जाते हैं उसके बारे में सिखाने जा रही हूँ। तो वीडियो अगर पसंद आती है, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएँ कि मेरी वीडियोस कैसी लगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं अभी आपको जो बाजू बताने जा रही हूँ कि कैसे इस तरह फंदे बढ़ाए जाते हैं, जेंट्स स्वेटर या लेडीज़ कार्डिगन दोनों में ही सिमिलर स्टिचेस डलते हैं, डिपेंड करता है कि कैसा साइज़ है। तो अभी जो मैं बताने जा रही हूँ जेंट्स स्वेटर के स्लीव्स का नाप बताने जा रही हूँ। मैंने दस नंबर की नीडल पे बावन फंदे कास्ट ऑन कर लिए हैं और मैंने इस तरीके से बॉर्डर बनाकर दो इंच ढाई इंच का बनाकर कंप्लीट कर लिया है। तो अब अब हम इसके फंदे बढ़ाएंगे। अभी टोटल मैंने बावन फंदे लिए, आप पचास भी ले सकते हैं, बावन भी ले सकते हैं। मैं अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग यहाँ पे फंदे एडजस्ट करने के लिए बना रही हूँ और जब हम बॉर्डर बना लेते हैं एक एक फंदे साइड साइड से हमें बढ़ाने हैं। तो अब आपको मैं बताती हूँ कैसे बढ़ाने हैं। जो हमारा पहला फंदा है, पहला फंदा एज स्टिच का हम एज it is ऐसे उतार लेंगे, ठीक है। हम इधर से नहीं बढ़ाएंगे, उसके अगले फंदे में हम हर बार बढ़ाएंगे, जिससे फिनिशिंग लुक में आपकी बाजू दिखाई देगी। अब क्या करेंगे, हम इसको इस तरीके से एक फंदा इस तरीके से ऐसे पीछे से, ठीक है, और दूसरा आगे से, तो एक के दो फंदे हम बना लेंगे। तो देख सकते हैं मैंने एक एज स्टिच और एक क्या नाम है साइड्स का और एक के दो फंदे मैंने बना लिए हैं। बाकी मैं अपने डिज़ाइन के हिसाब से इसको बना लेती हूँ। ये हमारी रो वन है फ्रेंड्स, तो मैं अभी पहला रो सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ इस तरीके से। यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा मैं फर्स्ट रो अपनी सीधी सीधी रो की बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। सो, जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी देख सकते हैं मैंने अपनी रो वन बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब हम रो टू पे हैं। एक फंदा हमने यहाँ बढ़ाया है और एक फंदा यहाँ बढ़ाना है, अभी हमें नेक्स्ट रो से बढ़ाना है। अब हम इसकी रो सेकंड पे हैं। अब रो सेकंड का भी एज स्टिच यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये देखिए, पहला फंदा हम ऐसे कैसे उतार लेंगे, ये रॉन्ग साइड है हमारी रो सेकंड की। अब जो सेकंड फंदा है, हमें इस वाले फंदे पे एज स्टिच पे नहीं फंदे बढ़ाने हैं, हमें उससे एक फंदा उतारने के बाद बढ़ाना है फंदा। अब देखिए कैसे बढ़ाना है, एक का दो बनाना है इस तरीके से, एक का दो बनाएंगे, ये एक हो गया और इसी को ऐसे आगे से लेके ये दो हो गया, ठीक है। बाकी अपनी पूरी सेकेंड रो हम अपनी पूरी पर्ल रो की बनाकर स्टिच कर लेंगे, निट कर लेंगे इस तरीके से पूरी पर्ल रो। ये देखिए, तो इस रो को मैं अपना बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। अब हम आ गए हैं रो थर्ड पे। अब रो थर्ड पे फ्रेंड्स हमें कोई भी स्टिच नहीं बढ़ाना है, कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है। हमने फर्स्ट और सेकंड रो में बढ़ा लिया, अब हमें रो थर्ड और, अ, थर्ड में कोई फंदा नहीं बढ़ाना है। मतलब ये समझ लीजिए हमने स्टार्टिंग में फंदा बढ़ाना है। अब यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट कर दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, अब इसको मत गिनिएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब इसको रो वन काउंट करिए, इसको रो वन काउंट करना है हमें। मैं अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग, अ, फ्रेंड्स इसमें फंदे स्टिच कर रही हूँ, तो इसको अब, अब इसको रो वन काउंट करेंगे हम। जब हम बॉर्डर निट कर लेते हैं, बना लेते हैं, एक एक फंदा बना लीजिए। उसके बाद जब आप चार सिलाइयाँ बुन लें या तीन सिलाइयाँ बुन लें तो हर चौथी या पांचवी सिलाई में आप फंदे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। हर चौथी या पांचवी सिलाई पर आपको फंदे बढ़ाने हैं। तो अब मैंने, जब मैंने अपना दो ढाई इंच का बॉर्डर बना लिया, पहले तो मैंने फंदे स्टिच कर लिए, अब इसको हम काउंट नहीं करेंगे, ओके। अब हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से काउंटिंग, ठीक। अब ये पहला रो हमारा स्टार्ट हो गया है, तो हमें यहाँ से लेकर फोर रो तक कोई फंदे नहीं बढ़ाने हैं। तो मैं अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग इसको बना लेती हूँ, ठीक है। और मैं आपको जैसे ही मैं अपने पूरे चार रोज़ बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको आगे का प्रोसीजर बताती हूँ, आगे किस तरीके से आपको इसमें कंटिन्यू करना है। सो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था चाहे आप चौथी सिलाई में या तीसरी, अ, पांचवी सिलाई में, तो मैंने अपनी चार सिलाइयाँ जो यहाँ पे मैंने स्टिचर बढ़ा, बढ़ाए थे बॉर्डर बुनने के बाद, अब मैंने उसके बाद चार सिलाइयाँ अपनी डिज़ाइन की बनाकर तैयार कर ली हैं। अब ये मेरी पांचवी सिलाई है। फिर से हम पांचवी और छठी सिलाई फंदे बढ़ाएंगे। ये मेरी पांचवी सिलाई है। पांचवी सिलाई में एज स्टिच पहले हम ऐसे ही उतारेंगे, ठीक है। उनको एक तो एक बार पीछे से लेंगे इस तरीके से, एक बार ऐसे पीछे से फंदा बढ़ाएंगे और एक बार इसको आगे से लेंगे। अभी मेरा उल्टा डिज़ाइन है, जैसे अगर आप सीधा बनाना चाह रहे हैं तो ऐसे देखिए, एक के दो फंदे बनाने हैं इस तरीके से, एक के दो फंदे बना दीजिए। एज स्टिच उतारने के बाद एक के दो फंदे बना दीजिए। बाकी मेरा डिज़ाइन का पैटर्न है, ये रो फाइव है मेरी। इस तरीके से मैं अपना डिज़ाइन कंटिन्यू कर लेती हूँ। तो मैं अपनी रो कंप्लीट कर लेती हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक फंदा उतारने के बाद हमें ए, अगला जो फंदा है एक के दो बनाने हैं और उसके बाद हम इसको पूरा बना कर लेते हैं यहाँ तक। मैंने अपनी फिफ्थ रो बनाकर कंप्लीट कर ली है फ्रेंड्स। यहाँ पे स्टिचेस बढ़ा दिए थे। अब मैं रो सिक्स पे हूँ अपनी। पाँचवीं और छठी सिलाई में आपको फंदे बढ़ाने हैं, जेंट्स फंदे हैं, जेंट्स लेडीज़ दोनों में ही, क्योंकि किसी किसी की हाथ की बाजू बहुत लंबी होती है तो उसके हिसाब से आपको इसके स्टिच बढ़ाने हैं। एज स्टिच ऐसे कैसे उतारना है और उसके बाद एक के दो बना देने हैं अगले फंदे के। इससे एक तो फिनिशिंग में लुक में दिखाई देता है और बहुत ही सुंदर लुक आता है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग इसको बना लेती हूँ अपनी रो सिक्स। मेरा जो डिज़ाइन का पैटर्न है मैं इसके हिसाब से इसको बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। तो आपको हमेशा यही ध्यान रखना है कि हर चौथी और पाँच पाँचवीं और छठी सिलाई में आपको फंदे बढ़ाने हैं। आप चौथी से पाँचवीं सिलाई में भी फंदे बढ़ा सकते हैं और पाँचवीं से छठी सिलाई में भी आपके हिसाब से आप बढ़ा सकते हैं। तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। सो फ्रेंड, मैंने अपनी पाँचवीं सिलाई में भी फंदा बढ़ा लिया और अपनी छठी सिलाई में बढ़ा दिया। अब मुझे ऐसे ही आपको काउंट करते हुए चलना है कि अब यहाँ से फिर से शुरू से एक से लेके चार सिलाई तक काउंट कर लीजिए। फिर हर पाँचवीं और छठी सिलाई में आपको फंदे बढ़ाने हैं, चाहे आप चौथी पाँचवीं बढ़ाना चाहते हैं चौथी पाँचवीं में, चाहे पाँचवीं से छठी सिलाई में, दोनों ही अच्छे लगते हैं, दोनों ही तरीका सही है। तो अब इसी तरीके से मैं फिर से आज चार सिलाइयाँ बुन लेती हूँ, उसके बाद पाँचवीं और छठी सिलाई में फंदा बढ़ाना सिखाती हूँ। तो फिर से मैंने अपनी चार सिलाइयाँ बनाकर कंप्लीट कर ली है। फिर से मेरा पांचवा रो आ गया है, फिफ्थ रो आ गया है। अब उसमें आपको कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, साइड की एज स्टिच उतारनी है और जो दो दूसरा फंदा है हमारा उसको एक के दो बनाने हैं। बस इतना सा काम आपको करना है, एक के दो फंदे बनाने हैं। बस इन्हीं स्टेप्स को आपको फॉलो करते हुए चलना है इस तरीके से। ये देखिए, और जितनी भी आपकी बाजू की लंबाई है, ठीक है फ्रेंड्स, उसको आप ले लीजिएगा, जो भी आपको बाजू की लंबाई चाहिए। इन्हीं चार स्टेप्स को, इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए आपको हर चौथी से पा-, पाँचवीं से छठी सिलाई में फंदे बढ़ाते जाना है और जितनी बाजू की लंबाई आपको चाहिए उसको आप बना लीजिए। तो चलिए, मुझे जितनी बाजू की लंबाई चाहिए मैं बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ। इसी तरीके से आपको चलना है, हर पाँचवीं से छठी रो में आपको फंदे बढ़ाने हैं।
सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, मैंने इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपनी ये बाजू पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। ये मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा, मतलब ये यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर और यहाँ आखिरी तक तेईस इंची तक बढ़ा ली है। मेरी बाजू की जो लंबाई आ रही है वो तेईस इंच तक आ रही है। अपनी बाजू मैंने इस तरीके से देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा तेईस इंच तक बनाकर कंप्लीट कर ली है। तो चलिए इसके आगे बताती हूँ क्या करना है आप सबको। मैंने आप सभी को बता दिया है कि बाजू की लंबाई कितनी बनानी है। अब इसके आगे भी तो कुछ करना है आपको। टोटल पहले मैं बता देती हूँ इसमें कितने फंदे हैं, मेरे एंड में कितने बने। तो टोटल मेरे 108 फंदे इसमें, 108 से 110 के बीच में आपके फंदे ऊपर आ जाएंगे। तो चलिए आगे क्या करना है इसके बारे में आपको सबको मैं बताती हूँ। आगे आपको जिस तरीके से हम मुड्ढे की घटाई करते हैं इसी तरीके से हमें इस बाजू में भी घटाई करनी होगी ताकि ये फिनिशिंग में दिखाई दे और अच्छे से फिनिश लुक में आए। तो देखिए जैसे हम चार तीन दो एक मुड्ढे घटाते हैं इसी तरीके से हमें मुड्ढे की घटाई करनी है। पहला फंदा हमने उतार लिया, दूसरा फंदा बुन लिया। पहले हम चार फंदे मुड्ढे की घटाई कर लेंगे। एक, ये दो, तीन, चार। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने चार फंदे मुड्ढे की घटाई कर ली है। अब मेरा जो डिज़ाइन का पैटर्न है मैं उसको बनाकर कंटिन्यू करती हूँ, फिर आपको आगे बताती हूँ। अब मैं इसकी रॉन्ग साइड पे आ गई हूँ। अब हमें यहाँ पर भी चार फंदे घटाने हैं इस तरीके से। देखिए एक फंदा उतार लिया, एक फंदा बुन दिया। जैसे मुड्ढे की घटाई की जाती है सेम ऐसे ही आपको चार तीन दो का मुड्ढा घटाना है। एक फंदा घटा दिया, दो, तीन और ये चार। चार फंदे घटाने के बाद जो मेरा डिज़ाइन पैटर्न है मैं उसको बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। तो मेरी जो रो है देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये बनाकर यहाँ तक कंप्लीट कर ली चार फंदे घटाने के बाद। अब ये आखिरी वाला जो फंदा है ना मैं इसको बुनूंगी नहीं, ऐसे कैसे उतार लूँगी। ये देखिए इस तरीके से, और मैं बताऊंगी क्यों उतारा। अब ये देखिए इस तरीके से आ गए हम। अब हम चार घटाए थे पहले, अब हम घटाएंगे तीन फंदे। ये इसको इसके ऊपर से ऐसे उतार देना है। एक, दो, अब ये तीन।
अब ये तीन, टोटल हमने तीन फंदे, पहले चार घटाए, अब तीन। अब आपने सोच कहा सोचा होगा कि मैंने लास्ट में क्यों फंदा ऐसे उतार दिया था, ताकि ये जो गोलाई आती है ना बड़ी सुंदर सी आर्म होल की cutting की, इसलिए इस फंदे को उतारा मैंने, ताकि ये सुंदर सी cutting आए इसकी। अब अब ये जो मेरा डिज़ाइन पैटर्न है मैं उसको कंटिन्यू कर रही हूँ इस तरीके से। इसको मैं कंप्लीट करके दिखाती हूँ। और इसके भी एंड में आपको एक बाजू बिना बुने, एक फंदा बिना बुने उतार लेना है, इसके आखिर वाले में भी। मैं इसके रॉन्ग साइड पे हूँ फ्रेंड्स, इसमें एक फंदा मैंने बुना बुने उतार लिया है। अब यहाँ पर भी चार फंदे घटाए थे, अब यहाँ पर तीन घटाएंगे। इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे, एक, दो और ये तीन। और जो मेरा डिज़ाइन पैटर्न है उसको फॉलो करेंगे। अब मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। आखिरी फंदा बिना बुने उतारेंगे इस तरीके से। अब ये चार और तीन, अब हम घटाएंगे दो फंदे। इसको इसके ऊपर से उतार लेंगे और इसको एक, एक और दो फंदे हो गए। और हमारा जो डिज़ाइन का पैटर्न है फ्रेंड्स, मैं उसको बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। अब मैंने आखिरी फंदा हम ऐसे ही उतार लेंगे। अब रॉन्ग साइड पे हूँ, इसमें भी चार तीन घटाए थे, अब दो घटाएंगे, एक और ये दो। और जो हमारा डिज़ाइन का पैटर्न है उसको इस तरीके से फॉलो करते हुए चलेंगे। देखिए मैंने जिस तरीके से इस तरीके से घटाया है तो आप देख सकते हैं कि इसकी गोलाई आनी चालू हो गई है इस तरीके से। जैसे आम की cutting करते हैं ना हम गोलाई, उसी तरीके से इसका आना शुरू हो गया है। तो मैं इसको बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। आखिरी फंदा बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। अब देखिए हमने चार तीन दो तक घटा लिया है। अब हमें एक फंदा नहीं घटाना है, अब हमें हर बार दो दो ही फंदे घटाने हैं। इससे हमारी जो ऊपर की गोलाई है बड़ी सुंदर आती है, इस तरीके से गोल बनकर आता है हमारी बाजू इस तरीके से। ऐसे करके जो बाजू की cutting होती है ना, बिल्कुल ऐसे के ऐसे आता है बनकर। तो अब हम फिर से दो फंदे घटा लेंगे, एक दो, इस तरीके से। अब इसी तरीके से हमें फंदों को घटाते जाना है, दो दो फंदे हमें घटाते जाना है जब तक हमारी बाजू की जो आर्म होल की cutting करी है उसके हिसाब से ना बन जाए। तो मैं इसे कंप्लीट करके दिखाती हूँ आपको।
सो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बाजू की जो गोलाई है आती चली जाएगी। आपको बस इसी तरीके से चार तीन दो घटाने के बाद हर तीसरी सिलाई में आपको दो दो फंदे घटाते चले जाना है और जब ऊपर जब तक घटाना है जब तक यहाँ पर बीस फंदे ना बच जाएँ। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो और आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।